Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 44 है। एंड दोस्तों, इन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे MCQ क्वेश्चन का भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित को उनके प्रारंभिक वर्ष के अनुसार कालक्रमानुक्रमिक रूप से इसको व्यवस्थित कीजिए। कालक्रमानुसार कौन कौन सा है? Government college of physical education Patiala, Lakshmibai college of physical education Gwalior, YMCA college of physical education Madras, Lucknow Christian college Lucknow. तो दोस्तों, सबसे पहले इसमें कौन हो जाएगा? इसमें हो जाएगा सबसे पहले YMCA college of physical education Madras, जो 1920 में एस सी बग द्वारा स्थापना किया गया था। फिर आपका हो जाएगा लखनऊ क्रिश्चियन कॉलेज लखनऊ 1932, यानी पहले सी फिर डी। उसके बाद हो जाएगा Lakshmibai college of physical education Gwalior उन्नीस सौ सत्तावन। उसके बाद हो जाएगा आपका A government college of physical education Patiala. तो यहाँ पे आपका option number B correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस राज्य में क्रीड़ा विश्वविद्यालय स्थित है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में क्रीड़ा विश्वविद्यालय स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम राष्ट्रीय शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय स्थित है पटियाला में, चंडीगढ़ में, ग्वालियर में, दिल्ली में। दोस्तों, प्रथम राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा, शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय स्थित है ग्वालियर में। कौन सा महाविद्यालय था? लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय, एल एन सी पी ई, ठीक है, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय एल एन सी पी ई, जो उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर में मध्य प्रदेश में स्थापना किया गया था। और दोस्तों, वहीं पे आपको पूछेगा कि कौन सी प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय है तो वाईएमसीए है दोस्तों। यहाँ पे आपको ध्यान देना है, प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय भारत में YMCA college of physical education 1920 SC block द्वारा किया गया था। जबकि यहाँ पे क्या पूछा है कि राष्ट्रीय शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय, जब राष्ट्रीय शब्द लगाएगा तभी आपका ग्वालियर लक्ष्मीबाई होगा। जब सीधे ऐसा पूछेगा कि प्रथम प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय कौन था तो वाईएमसीए हो जाएगा, और राष्ट्रीय शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय पूछेगा तब ग्वालियर हो जाएगा। यहाँ पे आपको यह डिफरेंट समझना है। तो दोस्तों लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुआ था। दोस्तों इसके पहले आचार्य थे पीएम जोसेफ, उनको उन्नीस सौ सड़सठ में पद्मश्री भी से भी नवाजा गया था। दोस्तों उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ तिहत्तर में लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का नाम बदलकर लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय एल एन सी पी ई किया गया। उन्नीस सौ बयासी में ऑटोनोमस संस्था का दर्जा मिला और 2 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे में इसको डीम्ड विश्वविद्यालय में परिवर्तित किया गया। और दोस्तों 2000 में यह युवा एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार के अधीन आ गया। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कब प्रारंभ हुआ? जैसा कि आप सबको पता है उन्नीस सौ सत्तावन में। कहाँ पे? ग्वालियर मध्य प्रदेश में। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ सत्तावन में Lakshmibai college of physical education Gwalior ने किस प्रकार के नवीन शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम की शुरुआत की? तो किस शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम की शुरुआत की था, किया था उन्नीस सौ सत्तावन में लक्ष्मीबाई? तो ऑप्शन नंबर सी तीन वर्षीय शारीरिक शिक्षा स्नातक पाठ्यक्रम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है लक्ष्मीबाई शारीरिक शिक्षा कॉलेज के प्रथम प्रधानाचार्य कौन थे? तो पी एम जोसेफ थे। Option number D correct answer. Next question है कि शारीरिक शिक्षा के निम्नलिखित पाठ्यक्रमों को उनका आरंभ होने के क्रम में कालक्रमानुसार व्यवस्थित करना है आपको। इसमें ऑप्शन है B P E, B P Ed, B D P Ed and B P E S. तो दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा आपका सबसे पहले स्थापना हुआ था, सबसे पहले शुरुआत किया गया था डीपीएड का, उसके बाद बीपीई, फिर बीपीएड, ये स्नातक कोर्स हैं सारी शिक्षा में। फिर उसके बाद बीपीईएस, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ तिरपन में किसने भारत में व्यवस्थित खेल प्रशिक्षण के लिए पहली परियोजना को प्रस्तुत किया था? तो उन्नीस सौ तिरपन में कौन बनाया था दोस्तों खेल प्रशिक्षण की परियोजना? तो Rajkumari Amrit Kaur, option number B correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा की राष्ट्रीय योजना 1956 का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था ऑप्शन नंबर डी, शारीरिक शिक्षा एवं मनोरंजन के राष्ट्रीय सलाहकार बोर्ड के द्वारा शारीरिक शिक्षा की राष्ट्रीय योजना 1956 का गठन किया गया था। इसके द्वारा उच्चतम माध्यमिक स्तर तक लड़के लड़कियों के लिए शारीरिक शिक्षण हेतु अलग-अलग पाठ्यक्रम निर्धारित किए गए। लड़के लड़कियों के लिए शारीरिक योग्यता, फिजिकल फिटनेस के विभिन्न आयु वर्ग के न्यूनतम आवश्यक मापदंड भी निर्धारित किए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से क्या शारीरिक शिक्षा की सुविधाओं के स्तर की आवश्यकता का निर्धारण करता है? तो शारीरिक शिक्षा की सुविधाओं के स्तर की आवश्यकता का निर्धारण कौन करता है? कार्यक्रम की आवश्यकता। कार्यक्रम की आवश्यकता, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि कार्यक्रम की आवश्यकता के आधार पर ही यह सुविधाओं का स्तर की निर्धारित किया जा सकता है शारीरिक शिक्षा की, क्योंकि अति आवश्यक कार्यक्रमों को बढ़ावा देने, उन्हें सफलतापूर्वक संपन्न करने के लिए सभी प्रकार की आवश्यक सुविधाएं प्रदान करना बहुत महत्वपूर्ण पहलू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य शिक्षा को पूर्ण सफल बनाने में इसमें से किसे अति महत्वपूर्ण माना जाता है? तो शारीरिक शिक्षा को पूर्ण सफल बनाने में अति महत्वपूर्ण माना जाता है सक्षम नेतृत्व। Option number D correct answer हो जाएगा। तो सक्षम नेतृत्व ही दोस्तों सभी आवश्यक निर्णय समय के अनुसार लेकर ऐसे कार्यक्रमों को गतिशील बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रभावी नेतृत्व किस पर आधारित है? नेता के व्यक्तित्व पर, कि नेता तथा समूह की स्थिति, स्थिति परक गुण पर, कि अच्छे अंतर व्यक्ति संबंध को कायम रखना, कि कार्याभिमुखी नेतृत्व। दोस्तों ये आप सोच समझ के आंसर दीजिएगा इसका, किस प्रभावी नेतृत्व किस पर आधारित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, नेता तथा समूह के स्थिति परक गुण पर। ठीक है, नेता तथा समूह के स्थिति परक गुण पर आधारित होता है नेतृत्व, प्रभावी नेतृत्व, क्योंकि नेतृत्व एक प्रकार का आधिपत्य है जिसमें आदेश देने व आदेश लेने की प्रक्रिया होती है। सही नेतृत्व के अभाव में किसी भी संगठन का विकास अथवा उद्देश्यों की प्राप्ति संभव नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैक्षिक व्यवस्था के अनुसार एक अच्छे समय सारणी में होता है। तो शैक्षिक व्यवस्था के अनुसार एक अच्छे समय सारणी में क्या होता है दोस्तों? समय सारणी मतलब आप एक नियम कानून में बंध गए नियमित रूप से, ठीक है। तो यहाँ पे option number D correct answer होगा, शिक्षक का नियमबद्ध और नियमित कार्य बाध्यता। अतः शैक्षिक व्यवस्था में शिक्षक की, दोस्तों क्योंकि शैक्षिक व्यवस्था की धुरी होता है शिक्षक, अतः शैक्षिक व्यवस्था में शिक्षक की नियमबद्धता और नियमित कार्यबाध्यता शैक्षिक व्यवस्था के सुचारू रूप से चलने, चलते रहने के लिए मुख्य भूमिका अदा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसे कौशल सीखने की रीढ़ समझा जाता है? अभ्यास, अवलोकन, प्रदर्शन, अनुकरण। तो दोस्तों कौशल सीखने की रीढ़, जैसा कि कहा जाता है दोस्तों, करत करत अभ्यास ते जड़मत हो सुजान, यानी कि अभ्यास ही इंसान को किसी भी कठिन से कठिन कौशल को अभ्यास के द्वारा सीखा जा सकता है। क्योंकि यहाँ पे अंग्रेजी में ये भी कहावत प्रचलित है कि practice makes a man perfect, यानी अभ्यास ही मानव को महान परफेक्ट बना सकता है। तो यहाँ पे कौशल सीखने की ऋण किसे समझा जाता है? अभ्यास को, ठीक है, प्रैक्टिस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई भी मापन यानी मेजरमेंट तब प्रभावी हो माना जाता है जब वह कार्यान्वित किया जाता है। किसके द्वारा? तो दोस्तों उच्च श्रेणी के योग्य और प्रशिक्षित कर्मचारियों द्वारा। Option number B correct answer होगा। दोस्तों प्रभावी और सटीक मापन के लिए यह आवश्यक है कि इस कार्य हेतु नियुक्त व्यक्ति द्वारा उच्च श्रेणी का प्रशिक्षण प्राप्त किया गया हो, जो कि योग्य हो और तीव्र बुद्धिमान हो, और सही ऐसे ही व्यक्तियों द्वारा ही हासिल किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षक पर शिक्षण भार इनमें किसके द्वारा निर्धारित होना चाहिए? तो किसके द्वारा निर्धारित होना चाहिए शारीरिक शिक्षक पर शिक्षण भार? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, कक्षा के अंदर और कक्षा के बाहर किए गए वास्तविक कार्यों की संख्या से। एक शारीरिक शिक्षक द्वारा कक्षा में सैद्धांतिक शिक्षा दी जाती है और इसके अनुप्रयोगों का शिक्षक वह कक्षा में बाहर खेले गए मैदान में करता है, इसलिए यह वास्तविक कार्यों की संख्या से कक्षा के अंदर और बाहर किए गए वास्तविक कार्यों की संख्या से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि निम्नलिखित कारकों में से किसका मोटर अध्ययन में सकारात्मक लाभ और शारीरिक शिक्षा कक्षा समायोजन में उपलब्धि के साथ सबसे अत्यधिक सहसंबंध है? तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा छात्रों द्वारा पाठ्य उद्देश्यों से संबंधित गतिविधियों में व्यस्त होकर सफलतापूर्वक बिताया गया समय, option number C. Next question है, किन तीन व्यक्तित्व के गुणों के कारण शारीरिक शिक्षक दूसरे से अलग होता है? यहाँ पे आपको छांटना है कौन सा ऐसा तीन व्यक्तित्व गुण है जो शारीरिक शिक्षक दूसरे से अलग होता है। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रभावी आकर्षण। भाई आप फिजिकल टीचर है तो आप प्रभावी आकर्षण, फिटनेस विटनेस अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो प्रभावी आकर्षण, बेहतरीन स्वास्थ्य और उच्च स्तर की सक्षमता होना चाहिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो एक ये स्वयं का आदर्श होता है जिसके व्यक्तित्व में प्रभावी आकर्षण, बेहतरीन स्वास्थ्य, उच्च स्तर की सक्षमता आवश्यक है, विशेषकर शारीरिक शिक्षा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षक शिक्षा का इंटर्नशिप कार्यक्रम प्रदान करता है। तो शिक्षक और शिक्षा दोनों कहाँ होते हैं दोस्तों? स्कूल में होते हैं। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? शिक्षक शिक्षा का इंटर्नशिप कार्यक्रम प्रदान करता है। कहाँ क्या प्रदान करता है? पूर्ण स्कूली पर्यावरण, पूर्ण स्कूली पर्यावरण, ऑप्शन नंबर सी। यानी दोस्तों शिक्षक शिक्षा का यानी टीचर एजुकेशन का इंटर्नशिप कार्यक्रम पूर्ण स्कूली पर्यावरण प्रदान करता है, जिसके जिससे शिक्षक को शिक्षण विधि का प्रत्यक्ष अनुभव होता है। इसके तहत भावी शिक्षकों में स्कूल शिक्षा और शिक्षण के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा में व्यक्ति की व्याख्या करने एवं बौद्धिक विकास की क्षमता निम्न योग्यता को रेखांकित करती है। किसको करती है दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे बौद्धिक विकास की बात कहा है तो बौद्धिक विकास आपको कब माना जाएगा कि आपका बुद्धि सही है, जब आप सही तरीके से सोचेंगे और समस्या का समाधान करेंगे तभी माना जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा कि सही तरीके से सोचना और समस्या का समाधान करना ही बौद्धिक विकास की क्षमता, योग्यता माना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह परिभाषा किसने दी है कि शारीरिक शिक्षा संपूर्ण शिक्षा का वह अंग है जिसका संबंध बहुपेशी प्रक्रियाओं तथा उनसे संबंधित अनुक्रियाओं के साथ है। तो दोस्तों यहाँ पे सही आंसर है जेबी नैश। दोस्तों शारीरिक शिक्षा के संपूर्ण परिभाषाओं को मैंने एक वीडियो बनाया है जिसको आप देख करके एकदम ट्रिक के साथ बनाया गया है। दोस्तों एक बार उस वीडियो को देख लेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे किसी भी परिभाषा को शारीरिक शिक्षा के। तो उस वीडियो को दोस्तों शारीरिक शिक्षा के इस वीडियो को जरूर देख लीजिए, जिससे आपको सभी परिभाषाएं याद हो जाएंगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस से वीडियोज बनाती रहूं। और पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नेक्स्ट टाइम नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।